Hello everyone, welcome to Environment IAS. दोस्तों MCQs को कवर कर रहे हैं हम लोग और ये इस सीरीज का हमारा दूसरा वीडियो है। ये हमारी Flagship Series है जैसा कि आपको पता है, और हम डेली जो है हिंदू और Indian Express में जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आए हैं जो आपके लिए एग्जाम रिलेवेंट है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, UPSC या स्टेट पीसीएस या ssc रेलवे banking जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हिंदू को फॉलो करते हैं, MCQs करना चाहते हैं तो इस सीरीज को फॉलो करें। सो स्टार्ट करते हैं। जो है 22 मई का हिंदू ले रहा हूं और उसके important article Hindu Indian Express दोनों। पहला question, La Corona which was recently seen in the news. La Corona which was recently seen in the news is a merged sunspot which was formed after formed after merging of two sunspots recently. A new variant of coronavirus which is known to have high fatality rate or high mortality rate. A new variant of coronavirus which is recently declared as a variant of interest VOI or variant of concern by WHO. D. The last remaining glacier of Venezuela which has recently classified as a ice field. तो ला कोरोना क्या है, ये आपका पहला क्वेश्चन है। तो थोड़ा सा सोचिए और try to give answer. UPSC में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो आप जो है इस तरीके से आपको पढ़ना भी है। बताइए ला कोरोना। अब आप थोड़ा सा सोचो, सन स्पॉट का मर्जर हुआ था, उसका वीडियो भी हमने बनाया था, तो वहां पर ला कोरोना कोई नाम आया था क्या? दूसरा आ, कोरोना वायरस का वीडियो हमने लिया था, ठीक है, फ्लर्ट करके एक वेरिएंट आया था, है ना, वहां पर ला कोरोना कोई वर्ड आया था क्या? थोड़ा सा सोचो। फिर हमने जो है वेनेजुएला के ग्लेशियर को कवर किया था, हमने ये देखा था कि वेनेजुएला में, में जो है सारे ग्लेशियर मेल्ट हो गए हैं, एक लास्ट बचा हुआ था वो भी मेल्ट हो गया है, अब कुछ नहीं बचा वहां पर। तो सारे न्यूज़ कवर की है, ऐसे ही एग्जैक्टली क्वेश्चन आएंगे UPSC में। तो correct answer is D, Venezuela का ग्लेशियर जो मेल्ट हो गया था, उस ग्लेशियर का नाम आपने देखा होगा, उसका नाम था हम्बोल्ट ग्लेशियर।
ठीक है, और हम्बोल्ट ग्लेशियर का दूसरा नाम जो है ला कोरोना है, इसका दूसरा नाम ला कोरोना है। अगर आप हमारे वीडियो को देखेंगे, वो वेनेजुएला के लास्ट कल कल की क्लास में हमने कवर किया था। हमारी एक और एक और Flagship Series चल रही है जिसमें एनवायरनमेंट डेली एनालिसिस, जिसमें हिंदू Indian Express के एनवायरनमेंट के जितने भी article आ रहे हैं एक साथ एक ही जगह पे कंपाइल करके हम एनालाइज करते हैं, उसमें हमने कवर किया था। तो वहां पर वीडियो में आप देखना दोबारा, ये जो है स्लाइड थी जिसमें लिखा था scientist classify Humboldt glacier also known as La Corona. तो ये ला कोरोना वो ग्लेशियर है वेनेजुएला वाला, ध्यान रखना है, ठीक है। UPSC हमेशा ऐसा ही करती है, आ, आप जो है कुछ पढ़ते हो लेकिन ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि UPSC जो है कई बार ऐसा होता है बहुत छोटी सातवीं क्लास की एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछ लेती है। सातवीं क्लास की एनसीईआरटी में कहीं टेबल बनी होगी और एक कोई वर्ड लिखा होगा छोटा सा, उस वर्ड को पकड़ के क्वेश्चन बना लेगी। मुझे याद है ज्योग्राफी में सेवन्थ क्लास की एनसीईआरटी में जो है एक टेबल दे रखी है, उस टेबल से UPSC ने तीन बार क्वेश्चन पूछा है प्री में। आप ही देखो सातवीं क्लास की एनसीईआरटी की ज्योग्राफी के क्वेश्चन UPSC IAS के एग्जाम में पूछ रही है, ठीक है। तो पढ़ना भी उसी ध्यान से पढ़ना है। तो हम्बोल्ट का दूसरा नाम ला कोरोना है, ठीक है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है और ये Indian Express में article आया था। हमने ईवीएस की जो हमारी series environment daily news analysis, उसमें हमने कवर किया था Venezuela lost its last glacier. चलिए दूसरा क्वेश्चन, तो आपने सुना होगा बहुत वायरल न्यूज में भी चल रहा है। आ, एक एयर जो है एयरक्राफ्ट है, एक फ्लाइट जा रही थी, फ्लाइट जो है फ्लेमिंगो जो बर्ड है उसका पूरा का पूरा एक झुंड जा रहा था, उसका टकरा गया और थर्टी फ्लेमिंगो जो है मर गए बॉम्बे में। और इसकी इसका जो है पूरा का पूरा जो है इस कैसे हुआ पूरा का पूरा जो है एग्जामिनेशन चल रहा है, इसकी इंक्वायरी चल रही है। तो flamingo as a species news में है, तो हमें फ्लेमिंगो पर फोकस करना है। तो इसी article से क्वेश्चन ले रहे हैं हम लोग। अमीरात की जो है फ्लाइट थी उससे टकरा गए थर्टी फ्लेमिंगो, तो फ्लेमिंगो पर क्वेश्चन ले रहे हैं। दुनिया में छह टाइप के फ्लेमिंगो होते हैं, तो पढ़ेंगे हम। पहला question, where in India do flamingo migrate to nest in large number? Flamingo basically Siberia से आते हैं, ठीक है, या दूसरे कंट्री ईरान वगैरह से आते हैं, और भारत में आ, कुछ जगह है सेलेक्टेड जगह जहां पर माइग्रेट करते हैं। तो कौन सी जगह है वो? थार का desert, Rann of Kutch, coastal area या हिमालय।
Try to give answer. Actually ये ये क्वेश्चन जो है स्टेट पीसीएस में आया था, तो मैंने ले लिया, लिया है इसको, और आपका जो आर्टिकल है जो हिंदू में पब्लिश हुआ है उसमें इसका आंसर है। बताओ फ्लेमिंगो कहाँ पर माइग्रेट करते हैं? तो article में अभी हम देखेंगे भी सही, article में ये लिखा हुआ है कि जो फ्लेमिंगो है वो साइबेरिया से आते हैं रन ऑफ कच्छ में, और रन ऑफ कच्छ से जाते हैं महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के जो वेटलैंड्स है वगैरह। तो Rann of Kutch is correct answer. तो आपको ध्यान रखना है कि जो फ्लेमिंगो आते हैं वो आते हैं साइबेरिया से या ईरान से, ये जाते हैं रन ऑफ कच्छ जो गुजरात में है, और फिर महाराष्ट्र, जैसे महाराष्ट्र में है थाने, वेटलैंड वगैरह में जाते हैं, तो ध्यान रखना है। चलो उसी article पर बेस्ड एक और question, consider the following statement about lesser flamingo. तो फ्लेमिंगो जो है छह टाइप के होते हैं। देखो यहाँ पर फ्लेमिंगो जो है छह टाइप के होते हैं, आप ये देख सकते हो, ग्रे, ग्रेटर फ्लेमिंगो, उसके बाद में अमेरिकन फ्लेमिंगो सेकेंड नंबर पे, फिर आप ये देखो लेसर फ्लेमिंगो सबसे छोटा होता है ये लेसर फ्लेमिंगो, फिर एंडियन फ्लेमिंगो, पूना फ्लेमिंगो और चिलियन फ्लेमिंगो। तो फ्लेमिंगो की छह स्पीसीज दुनिया में पाई जाती है, greater, American, lesser, Andean flamingo, Puna flamingo and Chilean flamingo, छह स्पीसीज होती है। ये जो क्वेश्चन हमने बनाया है वो बनाया है लेसर फ्लेमिंगो के ऊपर, और एक क्वेश्चन हमने बनाया है ग्रेटर फ्लेमिंगो के ऊपर, तो उसी को हम ले रहा हूं, उसी को कवर कर रहे हैं। Consider the following statement about lesser flamingo. It is the smallest of all flamingo, but it has largest population. It is serially monogamous. It is classified as endangered by IUCN in its red data book. Which of the statement given above is are correct? One only, one two, one three और वन टू थ्री, कौन सा करेक्ट है? ठीक है, अब मान लिया आपको फ्लेमिंगो के बारे में कुछ पता नहीं है, ठीक है, लेसर फ्लेमिंगो नाम से पता लग रहा है कि शायद ये जो है ना हाइट वगैरह कम होगी, तो बेसिकली ये सबसे छोटा ही होता है फ्लेमिंगो की जो स्पीसीज जिसमें सबसे कम हाइट जो होती है इसकी होती है, ठीक है, और इसकी पॉपुलेशन मैक्सिमम होती है सारे फ्लेमिंगो में। तो स्टेटमेंट वन जो है करेक्ट है, हाइट सबसे कम, पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा छः स्पीसीज में से। अब आपको जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए ना, और जब आपको कैटेगरी पूछे कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में आ, कौन सी कैटेगरी का है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। फ्लेमिंगो बहुत सारे हैं, ठीक है, फ्लेमिंगो बहुत सारे हैं और पूरी दुनिया के कई सारे देशों में मिलते हैं। इंडेंजर्ड कैटेगरी वो है जब किसी प्रजाति को गंभीर खतरा होता है, तो ऐसा कॉमन सेंस से आप निकाल सकते हो इसको गंभीर खतरा तो नहीं है, तो ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में तो कम से कम नहीं होगा, वो एक्चुअल में ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में नहीं है, तो थर्ड नहीं हो सकता, यानी कि सी और डी इनकरेक्ट है, वन करेक्ट है, ठीक है। और मोनोगेमस का मतलब होता है कि जैसे एक विवाह, यानी कोई इंसान एक शादी करता है, मोनोगेमस बोलते हैं। फ्लेमिंगो हमेशा पेयर में रहते हैं और एज ए कपल रहते हैं। आपको ध्यान हो, इंटरेस्टिंग बात है, दो फ्लेमिंगो आपको साथ में देखेंगे मेल और फीमेल, तो मोनोगेमस होता है, ठीक है। तो वन और टू दोनों सही है, यानी कि फ्लेमिंगो जो है लेसर फ्लेमिंगो की साइज सबसे छोटी होती है, लेकिन छह स्पीसीज में पॉपुलेशन सबसे ज्यादा होती है। दूसरा, ये मोनोगेमस होते हैं, यानी कि पेयर में मिलते हैं। मैं यहाँ पर आपको दोबारा दिखाता हूँ, देखो हमारा क्वेश्चन था लेसर फ्लेमिंगो के ऊपर। लेसर फ्लेमिंगो यहाँ पर मिलेगा इन कंट्रीज में, तो कहाँ है ये? अफ्रीका का मैप है और ये इंडिया का मैप है। तो लेसर फ्लेमिंगो मिल रहा है अफ्रीका और इंडिया में। हाइट के हिसाब से देख लो, सब में से सबसे कम हाइट है, पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है और ये मोनोगेमस है। इसके बारे में और डिटेल जाननी जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है। तो फर्स्ट पॉइंट हमने देख लिया। यूनिक क्या है बेसिकली, इसके टो में नीचे जो है हॉलेक्स होता है या हिंड टो होता है, देख लो हॉलेक्स या हिंड टो है क्या, यहाँ पर नीचे है तो यहाँ पर हॉलेक्स वगैरह होता है। तो इसकी पहचान है ये कि इट पजेस हॉलुक्स और hind toe that some other flamingo do not have. Geographical distribution तो बहुत सारी जगह मिलता है। अफ्रीका में हमने देखा मैप में, अफ्रीका में है, इंडिया में भी है, एशिया वगैरह बहुत सारी जगह, तो याद रखने की जरूरत नहीं है। फूड जो है क्या खाता है ये, अलगी खाता है, यानी कि वेजिटेरियन है, और ये कभी-कभी जो है क्रुस्टाशियन और स्मॉल इंसेक्ट्स भी खाता है, यानी कि वेज और नॉन वेज दोनों ही खा लेता है ये, ठीक है, सर्वाहारी है, ठीक है, अलगी भी खाता है और स्मॉल इंसेक्ट्स भी खाता है, और सीरियली मोनोगेमस है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। साइज जो है हाइट साइज सबसे कम, पॉपुलेशन मैक्सिमम, मोनोगेमस होता है। टो जो है में हिंड टो होता है, एक तरीके से हॉलिक्स होता है, बहुत सारे कंट्री में मिलेगा, और अलगी और इंसेक्ट्स को खाता है। तो ये हो गया लेसर फ्लेमिंगो। आगे बात करते हैं, consider the following birds. Exactly ऐसे क्वेश्चन आते हैं UPSC में, तो बहुत मेहनत करके और बहुत सोच समझ के घंटों स्पेंड करके ये क्वेश्चन बनाए हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें क्योंकि आपके सारे साथियों को बेनिफिट मिलना चाहिए। रेगुलरली सीरीज को फ्लो कर, फॉलो करें। एक्चुअली क्या हो रहा है, हम जो है न्यूज़पेपर को एक अलग तरीके से कवर करा रहे हैं। जनरली आप देखोगे यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे वीडियो है जहां पर हिंदू Indian Express का एनालिसिस चल रहा है, ठीक है, जहां यूट्यूबर जो है पेपर का एनालिसिस करते हैं, लेकिन अल्टीमेट पर्पस क्या है, एग्जाम में जाके MCQ तो करना है, तो हम MCQ के थ्रू एनालिस एनालिसिस कर रहे हैं, तो हमारा थोड़ा सा एक अलग तरीका है और ये ज़्यादा एग्जाम ओरिएंटेड और इफेक्टिव है, ठीक है। तो consider the following birds, greater flamingo, Caribbean flamingo, Indian flamingo, lesser flamingo, how many of above are found in India? इनमें कितने जो है भारत में मिलेंगे? ओनली वन, टू, थ्री और सारे के सारे। बताओ, छह स्पीसीज है फ्लेमिंगो की, उसमें से कितने, ये चार नाम दे रखे हैं, कितने इंडिया में मिलेंगे? तो थोड़ी सी आपने ग्रेटर फ्लेमिंगो का नाम शुरू बचपन से सुना है और लेसर का नाम सुना है, तो ये दोनों इंडिया में मिलते हैं, ठीक है, ये दोनों इंडिया में मिलते हैं। बाकी का देखो, ये हमारा इमेज है। ग्रेटर फ्लेमिंगो मैप में देखो अफ्रीका में है और इंडिया में है। ये अफ्रीका का मैप है और इंडिया का मैप है। चलो इंडिया में मिल गया, तो एक तो इंडिया में मिला। लेसर फ्लेमिंगो देखो अफ्रीका में और इंडिया में, तो दो जो है ग्रेटर और लेसर दोनों इंडिया में, ठीक है। आप ये देखो अमेरिकन फ्लेमिंगो तो कहाँ मिल रहा है? ये अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका में मिल रहा है। ये नॉर्थ अमेरिका का मैप है, नीचे साउथ अमेरिका है, ये सेंट्रल अमेरिका है, तो अमेरिका में मिलता है अमेरिकन फ्लेमिंगो। इंडियन फ्लेमिंगो तो एंडीज माउंटेन कहाँ है? साउथ अमेरिका में। यहाँ पर देखो तो साउथ अमेरिका में मिलता है, यहाँ पर पेरू चिली के आसपास इंडियन फ्लेमिंगो, इंडिया में नहीं मिलता। पूना फ्लेमिंगो, पूना फ्लेमिंगो भी अगेन जो है साउथ अमेरिका में मिलता है और चिलियन फ्लेमिंगो भी साउथ अमेरिका में मिलता है। तो आप ये देखो फ्लेमिंगो जो की छह स्पीसीज है उसमें से दो इंडिया में है, ग्रेटर और लेसर, बाकी सारे इंडिया में नहीं है। और इनमें भी जो आ, अमेरिकन फ्लेमिंगो है यूएसए में, और बाकी तीनों फ्लेमिंगो इंडियन और पूना और चिलियन, ये तीनों साउथ अमेरिका में मिलते हैं। तो थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना, इंडिया वाले अपने को ध्यान रखना है बस। तो ग्रेटर और लेसर, तो ऐसे क्वेश्चन UPSC बहुत पूछती है। तो कैरिबियन इंडिया में नहीं मिलता है, इंडियन नहीं मिलता है। कैरिबियन फ्लेमिंगो है ना, ये अमेरिकन फ्लेमिंगो है बेसिकली। ये जो अमेरिकन फ्लेमिंगो है ना, इसी का नाम कैरिबियन फ्लेमिंगो है। तो ये दोनों इंडिया में नहीं मिलते, तो वन और फोर यानी ओनली टू। UPSC ऐसे क्वेश्चन बहुत बना रही है आजकल, तो फ्लेमिंगो के ऊपर एक क्वेश्चन है। टोटल फ्लेमिंगो की स्पीसीज जो है वर्ल्ड में छः है, वो आपने देख ली है, उनमें से दो इंडिया में मिलते हैं। ग्रेटर फ्लेमिंगो जो है स्टेट बर्ड है गुजरात का, वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना है, गुजरात का राज्य पक्षी है, state bird of Gujarat. Greater flamingo is found in Middle East including Turkey, Dubai, Oman, Afghanistan, also found in South and Southeast Asia. It is categorized as a least concern in IUCN Red Data Book. Least concern है ये, जिसके बारे में ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, जिसकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। आईयूसीएन की रेड डेटा बुक में लीस्ट कंसर्न है, ठीक है, बहुत सारे कंट्री में मिलता है, इन कंट्रीज का ध्यान रखने की जरूरत नहीं है आपको, आपको याद रखना है इंडिया में मिलता है और एशिया में और साउथ ईस्ट एशिया में बहुत सारे कंट्री में आपको मिल जाएगा, ठीक है। गुजरात का स्टेट बर्ड है। चलिए चार क्वेश्चन हमने कर लिए हैं और हमने दो article कवर कर लिए, article का समरी या क्रक्स हमने देख लिया है। थर्ड article जो रेफरेंस है वो हिंदू का article 22 तारीख को आया था, पेज नंबर 4 के ऊपर। Supreme Court halt 90 एकड़ project in Kumaon Himalaya on plea challenging single window clearance. तो बेसिकली कुमायूं हिमालय जो है उत्तराखंड में है और वहां पर एक 90 एकड़ का प्रोजेक्ट था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने उसको स्टे लगा दिया उसके ऊपर। तो ये गढ़वाल और ये कुमायूं जो है उत्तराखंड के पार्ट है। तो कुमायूं हिमालय पर एक क्वेश्चन हमने बनाया है। एक्चुअली UPSC का PYQ है ये, IAS प्री में पहले क्वेश्चन आया हुआ है। तो आपको दे रखा है माउंटेन पीक का नाम दे रखा है और माउंटेन यानी पहाड़ी चोटी का नाम दे रखा है और पहाड़ का नाम दे रखा है। तो चोटी का नाम है नामचा बरवा, गढ़वाल हिमालय, नंदा देवी कुमायूं हिमालय, Nokrek Sikkim Himalaya. Which pair given above is are correctly match, कौन सा करेक्टली मैच करता है बताओ। कुमायूं हिमालय पे हमारा article था, ठीक है। तो समथिंग ऐसे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। नामचा बरवा, नंदा देवी, नोकरेक, गढ़वाल, कुमायूं, सिक्किम। नामचा बरवा जो है एक माउंटेन पीक है अरुणाचल प्रदेश में, एपी अरुणाचल प्रदेश में है। गढ़वाल जो हिमालय है वो उत्तराखंड में, यूके में है। तो ये पेयर तो मैच नहीं करता क्योंकि नामचा बरवा जो है उत्तरा अरुणाचल प्रदेश में है, तो फर्स्ट तो इनकरेक्ट है। नंदा देवी एक माउंटेन पीक है जो कुमायूं हिमालय में है, उत्तराखंड में है। नंदा देवी यूके में, उत्तराखंड में है, तो बिल्कुल ठीक बात है, नंदा देवी कुमायूं हिमालय में है। नोकरेक के माउंटेन पीक है जो मेघालय में है, नोकरेक जो है मेघालय में है। Nokrek is not located in Sikkim Himalaya. तो हमारा एक पेयर करेक्ट है इसमें बस, ठीक है, सेकंड वाला, तो two only is correct answer, ठीक है। नामचा बैरवा अरुणाचल प्रदेश में है, नोकरेक मेघालय में है, ठीक है। गढ़वाल हिमालय उत्तराखंड का हिमालय वाला पोर्शन है और कुमायूं हिमालय भी उत्तराखंड में, यानी गढ़वाल और कुमाल, कुमायूं दोनों उत्तराखंड के पोर्शन है। नंदा देवी जो है कुमायूं हिमालय में लोकेटेड है। मैं देखो मैप पे दिखाता हूँ आपको, बेटर वे में समझ में आएगा। जब हम इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी में इंडियन ज्योग्राफी को कवर करते हैं तब हिमालय का क्लासिफिकेशन स्टेट वाइज ऐसे करते हैं। ये कश्मीर हिमालय है फर्स्ट, फिर हिमाचल हिमालय है, हिमाचल हिमालय, फिर है कुमायूं हिमालय। तो उत्तराखंड ये यूके है, उत्तराखंड वाला पोर्शन कुमायूं हिमालय है, ये नेपाल हिमालय है, ये सिक्किम हिमालय है चौथा, ये है सिक्किम हिमालय। फिर भूटान वाला पोर्शन आ जाता है और लास्ट में आता है अरुणाचल हिमालय। यानी कि कश्मीर हिमालय, हिमाचल हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल वाले क्लासिफिकेशन है, लेकिन इंडिया का पोर्शन नहीं हम नहीं ले रहे हैं। सिक्किम हिमालय, भूटान को छोड़ दो, और अरुणाचल हिमालय। और लास्ट क्लासिफिकेशन आता है ये वाला, जिसको हम बोलते हैं पूर्वांचल हिमालय। तो आप इस तरीके से क्लासिफाई करते हो, हिमालय का डिवीजन करते हो, कश्मीर, हिमाचल, कुमायूं, सिक्किम, अरुणाचल और पूर्वांचल। इसमें हमारी यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर एक माउंटेन पीक जिसका नाम है नामचा बरवा। नामचा बरवा याद रखना, नामचा बरवा जो है माउंटेन पीक कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। तो नामचा बरवा किसका पार्ट है? अरुणाचल हिमालय का। फिर हमारी एक माउंटेन पीक थी नंदा देवी, जो यहाँ पर है, नंदा देवी, जो कुमायूं हिमालय में थी, जो पेयर करेक्ट था। फिर हमारी एक और माउंटेन पीक है यहाँ पर, ये मेघालय है, जिसका नाम था नोकरेक। तो नोकरेक कहाँ है? मेघालय प्लेट्यू में। हमारे ऑप्शन में दे रखा था कि वो सिक्किम हिमालय, तो सिक्किम तो ये है, तो ये हमारे करेक्ट आंसर है। तो माउंटेन जो है को ध्यान रखना है और माउंटेन पिक को ध्यान रखना है। UPSC का PYQ है ये, तो वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। यहाँ पर दे भी रखा है, यहाँ पर है नामचा बरवा, ठीक है, और ये रही नंदा देवी। तो यहाँ से क्वेश्चन था, ये नोकरेक है मेघालय में, तो ये इन तीनों पे क्वेश्चन आया था, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश, नोकरेक मेघालय, नंदा देवी जो है उत्तराखंड, नंदा देवी कुमायूं हिमालय, नोकरेक मेघालय प्लेट्यू और नामचा बरवा अरुणाचल हिमालय। तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था। अगर आपको गढ़वाल और कुमायूं कुमायूं के बीच में डिफरेंस नहीं पता है, कंफ्यूज होते हो, तो ध्यान रखना है कि दोनों उत्तराखंड में है। उत्तराखंड के एक्चुअली दो भाग है, एक है गढ़वाल और एक है कुमायूं। तो ये जो कुमायूं है इसमें है नंदा देवी। तो आप ये कह सकते हो उत्तराखंड के दो भाग है, जो वेस्ट वाला पोर्शन है वो गढ़वाल है और ईस्ट वाला जो पोर्शन है that is Kumaon. तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। चलो पांच क्वेश्चन हो गए हमारे। अगला very important article, in fact कल का न्यूज़पेपर का सबसे इंपॉर्टेंट article ये है साइंस सेक्शन का। तो क्वेश्चन का जो हिंदू में article आया था 22 तारीख को पेज नंबर सात के ऊपर साइंस सेक्शन में, टाइटल था X chromosome revival in older woman increase auto immune disease risk.
यानी कि अगर एक्स क्रोमोसोम जो है ओल्डर वुमन यानी कि 50 प्लस एज की वुमन में अगर एक्टिव हो जाए दोबारा तो उनमें ऑटो इम्यून डिजीज हो सकती है। ये नई रिसर्च में पता लगा है। तो इस पे क्वेश्चन ले रहे हैं हम लोग article से, क्वेश्चन कौन कौन से आए हैं। पहला, Duchenne muscular dystrophy and agammaglobulinemia disease which, which are sometimes seen in the news are viral disease, bacterial disease, protozoa disease और जेनेटिक डिजीज। ये कौन सी बीमारियां हैं? बेसिकली article में मेंशन है ये। बताओ। अब आप ये देखो सर, इस तरह की बीमारियों का नाम तो हमने बिल्कुल सुना ही नहीं, तो ये कौन सी बीमारी होती है? आप ये देखना कि ये डायस्ट्रोफी, ठीक है, ये टर्म को पकड़ना, और ग्लोबुलिनेमिया, इस तरह के जो नाम आते हैं ना, जनरली ये जेनेटिक डिजीज होती है, आनुवांशिक बीमारियां होती है। ये जो है वायरल डिजीज नहीं होती है, ये बैक्टीरियल नहीं होती है, प्रोटोजोआ से नहीं होती है, जेनेटिक डिजीज होती है। तो ध्यान रखना है कि कुछ बीमारियां, ठीक है, Duchenne muscular dystrophy and agammaglobulinemia जो है दोनों की दोनों जेनेटिक डिजीज है, और ये हमारे इस article में आया था। अब अगर आपको डिटेल में ये article पढ़ना है तो आज से हम एक और नई सीरीज लॉन्च कर रहे हैं जिसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी के article सारे के सारे हिंदू indianexpress के एनालिसिस करेंगे। तो वो article जो है आज, वो एडिटोरियल जो है ना, वो एनालिसिस जो है वो हम आज डाल देंगे, साइंस एंड टेक का डेली एनालिसिस हिंदू indianexpress का। तो उसमें इसको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, इस article को, डिजीज को भी कवर कर लेंगे, तो वहां और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलो पहला क्वेश्चन, तो बेसिकली ये डिजीज है वो जो मस्कुलर डायस्ट्रोफी वाली डिजीज है, डुचेने मस्कुलर डायस्ट्रोफी डिजीज। तो बेसिकली इसमें क्या होता है, मसल्स जो है प्रॉपरली काम नहीं कर पाती, जैसे एक पूरा पोर्शन जो है एक तरीके से लकवा जैसे हो जाता है ना, वैसे इस तरह की डिजीज है, ठीक है। एग्मा ग्लोबुलिनेमिया ये जेनेटिक डिजीज है that affect body's ability to produce antibodies. तो बेसिकली ये जो बीमारी है, जो सेकंड थी जेनेटिक डिजीज, इसमें क्या होता है, बॉडी में एंटीबॉडीज प्रोड्यूस नहीं हो पाती, यानी कि शरीर हमारी खुद की रक्षा नहीं कर पाता, तो शरीर बहुत कमजोर पड़ जाता है और बीमारियों से ग्रसित हो जाता है। तो ये सेकंड डिजीज थी, इम्यून डेफिशिएंसी की डिजीज है। Again question number seven, systemic lupus erythematosus and rheumatoid arthritis and Sjogren's syndrome are autoimmune disease, infectious disease, degenerative diseases और self inflicted disease. Very important question, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगेन आप देखो सर इन बीमारियों का नाम तो हमने कभी सुने ही नहीं, नहीं सुने हैं इसीलिए तो पढ़ रहे हो, नहीं सुने हैं इसीलिए पढ़ रहे हो। और पढ़ना उनको ही है जो चीज़ें नहीं सुनी हैं, क्योंकि नया सीखने को क्या मिलेगा। तो याद रखो systematic, uh, systemic lupus erythematosus, rheumatoid arthritis और जोग्रेन्स सिंड्रोम आर कौन सी बीमारियाँ हैं। तो ये ध्यान रखना कि ये ऑटो इम्यून डिजीज है। ऑटो इम्यून डिजीज का मतलब क्या है? हमारा शरीर जो है, जब हमारे शरीर में बाहर से कोई भी वायरस बैक्टीरिया आता है तो शरीर उससे लड़ता है, डब्ल्यूबीसी उससे लड़ती है, वायरस बैक्टीरिया को मारने की कोशिश करती है। तो ये हुआ हमारे इम्यूनिटी सिस्टम। तो जनरली हमारी बॉडी किससे लड़ती है? बाहर से कोई बैक्टीरिया वायरस हमारी बॉडी में आ जाए तो फॉरेन मैटर से लड़ती है। लेकिन कई बार हमारा शरीर जो है, जिन लोगों को ऑटो इम्यून डिजीज होती है उनमें क्या करता है, शरीर खुद की कोशिकाओं के खिलाफ लड़ने लग जाता है, यानी कि बॉडी खुद अपने हेल्दी सेल को मारना शुरू कर देती है। तो such disease are known as auto immune disease. और बॉडी जो है खुद जो है इम्यूनिटी खुद की दुश्मन बन जाती है, शरीर के दुश्मन बन जाती है immunity, that is auto immune disease. तो ये तीनों ऐसी बीमारियाँ हैं, लूपस एरिथ्रोमेटोसिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस और जोग्रेन्स सिंड्रोम, तो याद रखना है। इन्फेक्शियस डिजीज कौन सी होती है? जो इन्फेक्शन से फैलती है, एक जने से दूसरे जने में फैलती है। डीजनरेटिव डिजीज का मतलब ये है कि वो बीमारियाँ जो आपको अगर एक बार लग जाए, और जैसे मान लिया हार्ट में लग गई तो वो हार्ट को डीजनरेट कर देगी, कमजोर कर देगी। लीवर में लग गई तो लीवर को वीक कर देगी, that is degenerative disease. Self inflicted disease, self inflicted disease का मतलब ये है कि वो बीमारी जो है खुद को और ज़्यादा बढ़ाती रहेगी, that is self inflicted disease. खुद ही खुद ने ही बीमारी जो है इन्फ्लिक्ट कर दी खुद के ऊपर, that is self inflicted disease. तो याद रखना है। अगला question, consider the following genetic disorders. Klinefelter's syndrome, Turner syndrome, red green colour blindness. How many of above are linked with X chromosome? Very very important. In fact ये कई सारे एग्जामों का फेवरेट क्वेश्चन है। आप बहुत सारे एग्जाम में ssc, रेलवे, banking और स्टेट पीसीएस, इवन UPSC में और स्टेट पीसीएस में बहुत सारे बार ये क्वेश्चन देखोगे। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का बहुत बार क्वेश्चन आया है, टर्नर सिंड्रोम का बहुत क्वेश्चन, बहुत बार क्वेश्चन आया है। ये भी क्वेश्चन आया है कि रेड ग्रीन जो है कलर ब्लाइंडनेस जो है किसकी वजह से फैलती है। तो एक तरीके से मिक्स करके बनाया है मैंने क्वेश्चन। तो बताओ how many above are X chromosome से लिंक बीमारियाँ हैं, कितनी है? थोड़ा सा सोचो, दिमाग लगाओ। Klinefelter, Turner, red green colour blindness.
So correct answer is all three, तीनों के तीनों एक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड बीमारियां हैं। ये एक्स क्रोमोसोम है क्या? तो आपको पता है कि हमारी बॉडी में क्रोमोसोम के 23 पेयर्स है, 23 जोड़े हैं गुणसूत्रों के, मेल और फीमेल में, ठीक है। तो चाहे मैं मेल की बात करूं चाहे मैं फीमेल की बात करूं, तो 22 जोड़े जो है उनको छोड़ रहा हूं मैं, ट्वेंटी थर्ड पेयर की बात कर रहा हूं मैं, तेईसवां जो जोड़ा है उसकी बात कर रहा हूं। तो मेल के अंदर तेईसवां जो जोड़ा होता है ना, वो होता है एक्स वाई, और फीमेल के अंदर होता है एक्स एक्स। छोटे क्लास में, पांचवें क्लास में आपने ये पढ़ा होगा, है ना। तो बेसिकली एक्स क्रोमोसोम की बीमारियों का मतलब ये है कि ये जो मेल के अंदर एक्स क्रोमोसोम है या फीमेल के अंदर जो है दोनों एक्स क्रोमोसोम है, इनमें कोई डिफेक्ट आना, इनमें डिफेक्ट आने का मतलब ये है कि या तो ये एक्स क्रोमोसोम फॉल्टी हो गए, इसमें कुछ गड़बड़ हो गई, इसमें कोई डेफिशिएंसी हो गई वो। दूसरा, इस एक्स क्रोमोसोम की एक्स्ट्रा कॉपी हो, जैसे मान लो दो तो है ही और एक आधा एक्स क्रोमोसोम या एक एक्स्ट्रा कॉपी और आ जाए, और यहाँ पर भी एक्स्ट्रा कॉपी आ जाए, तो ये एक्स्ट्रा है। तो या तो क्रोमोसोम में खुद में कोई डेफिशिएंसी हो या फिर एक्स्ट्रा कॉपी आ जाए, उससे जो बीमारियां होती है उनको एक्स क्रोमोसोम लिंक डिजीज कहा जाता है। तो ये Klinefelter syndrome, Turner syndrome, red green colour blindness, ऐसी ही बीमारियां हैं जो एक्स क्रोमोसोम में कोई डेफिशिएंसी या एक्स्ट्रा कॉपी आने की वजह से होती है। जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है बेसिकली जनरली ये मेल में होता है, पुरुषों में, और पुरुषों में जो है क्रोमोसोम क्या है, जो हेल्दी क्रोमोसोम है एक्स वाई, ठीक है, इसमें गड़बड़ हो जाती है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में। क्या होता है बेसिकली, एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम यानी कि मेल के अंदर यहां पर एक्स वाई होता है जनरली नॉर्मल, और क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में हो जाता है, क्लाइनफेल्टर में हो जाएगा एक्स एक्स वाई, यानी एक एक्स क्रोमोसोम की एक अलग से एक्स्ट्रा कॉपी आ गई, ये वाई है, है ना, ये वाई है, तो एक, एक एक्स गुणसूत्र एक्स्ट्रा आ गया, वो है मेल के अंदर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाना है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। इसमें बेसिकली क्या होता है कि मेल में कई सारे जो है बॉडी के ऑर्गन जो है एक्स्ट्रा डेवलप हो जाते हैं, चेस्ट डेवलप हो जाती है, ब्रेस्ट के जैसे दिखता है, या टेस्टीज जो है उनका साइज छोटा हो जाता है, इस तरीके के डेवलपमेंट हो जाते हैं एक्स्ट्रा एक्स की कॉपी आने से, यानी कि मेल के अंदर कई बार फीमेल के सिम्टम्स आ जाते हैं। That is Klinefelter syndrome. Turner syndrome, तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जो है मेल के अंदर होता है, टर्नर सिंड्रोम जो है फीमेल में होता है।
फीमेल में जो नॉर्मल क्रोमोसोम है वो एक्स और एक्स है, और जनरली टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, loss of one X chromosome in female. तो नॉर्मल तो डबल एक्स होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, सिर्फ एक्स मिलता है, यानी एक एक्स जो है उड़ जाता है, खत्म, मिलता ही नहीं है या पाया नहीं जाता। तो इसकी वजह से फीमेल में क्या होता है कि जो भी बॉडी के ऑर्गन्स हैं, चाहे बेस्ट, ब्रेस्ट है या चेस्ट है या अदर जो भी प्राइवेट पार्ट्स है, वो फुली डेवलप नहीं हो पाते। आ, कई बार टर्नर सिंड्रोम में महिलाएँ जो है इनफर्टाइल हो जाती है, उनके बच्चे वगैरह नहीं हो पाते, तो ये एक्स क्रोमोसोम की डेफिशिएंसी से होता है। तो मेल में क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, फीमेल में Turner syndrome. Red green colour blindness, तो कलर ब्लाइंडनेस का मतलब जिन लोगों को ये रेड ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस होती है ना, वो लाल बत्ती पे जाके खड़े रहते हैं, बाइक चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, उनको पता नहीं चलता कि बत्ती कब ग्रीन हो गई है, ठीक है, और कब रेड हो गई है, ध्यान ही नहीं पड़ता कि कलर ब्लाइंडनेस है। ये भी एक्चुअली एक्स, एक्स क्रोमोसोम की वजह से होती है, तो ये बीमारियाँ ध्यान रखनी है। अब मैं दोबारा क्वेश्चन पे जा रहा हूँ क्योंकि कितनी बीमारियाँ हमने कवर की है वो देख लेते हैं एक बार, ठीक है। और सबको ध्यान रखना, ये सारे न्यूज़ में हैं और बहुत अच्छे, आ, क्वेश्चन है ये सारे के सारे। चलो यहाँ पर देखो एक्स क्रोमोसोम, ठीक है, तो डुचेने मस्कुलर डायस्ट्रोफी और एग्मा ग्लोबुलिनेमिया, ये क्या है, जेनेटिक डिजीज है। डायस्ट्रोफी में जो है मसल प्रॉपरली काम नहीं कर पाती, और ग्लोबुनेमिया में क्या होता है, बेसिकली आपका इम्यून सिस्टम जो है, अ, डेफिशिएंट हो जाता है, प्रॉपरली काम नहीं कर पाता। तो ये दोनों बीमारी जेनेटिक डिजीज है, ध्यान रखना है। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन था वो था systemic lupus erythematosus, rheumatoid arthritis और जोग्रेन्स सिंड्रोम, ये ऑटो इम्यून डिजीज है। अगेन एक क्वेश्चन कैसा बन सकता है, कंसिडर द फॉलोइंग डिजीजेस। एक नंबर पे आप रख दिया आपने सिस्टेमिक लूपस एरिथ्रोमेटस, दो नंबर पे रूमेटॉइड आर्थराइटिस, तीन नंबर पे Sjogren syndrome. How many of above are auto immune disease? Only one, only two, only three, none. तो तीनों ही जो है ऑटो इम्यून डिजीज है, ठीक है। ऑटो इम्यून डिजीज क्या होती है मैंने आपको समझा दिया। चलो ये article का जो है डिटेल एक्सप्लेनेशन अगेन, अ, हमारा जो वीडियो है साइंस सेक्शन वाला उसमें मैं दे रहा हूँ, जहाँ डिटेल में मैं बताऊँगा कि अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है, तो वहाँ पर मैं इसका एक्सप्लेनेशन दूँगा कि एक्स क्रोमोसोम से ये बीमारियाँ कैसे होती है। अ, तो एक्स क्रोमोसोम में डेफिशिएंसी की वजह से किस तरीके से ये बीमारियाँ फैलती है। जिस्ट और six which are recently seen in the news are recently discovered species of bacteria which can be useful in treatment of cancer. Recently discovered species of fungus which can be useful in treatment of cancer. Recently discovered species of algae which can be useful in treatment of cancer और non-coding RNAs, XIST और SIGS. ये क्या है? तो अगेन ये इसी article से क्वेश्चन बनाया है, ये इसी article से क्वेश्चन बनाया है। तो बेसिकली ये दोनों आरएनएज होते हैं, नॉन कोडिंग आरएनए, तो ये याद रख लो, जिस्ट और जिक्स जो है these are non coding RNA. इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन भी जो है कर देता हूं। हमारे जो article जो हिंदू में आया है, इस article में क्या है कि जो महिलाओं में, फीमेल में ये एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं, जो ट्वेंटी थर्ड या तेईसवां जो क्रोमोसोम है वो ये पेयर होता है। एक सर्टेन एज के बाद महिलाओं में एक, एक, एक जो एक एक्स क्रोमोसोम है वो इनएक्टिव हो जाता है, वो इनएक्टिव या असक्रिय हो जाता है। इस असक्रिय होना अच्छी बात है, क्योंकि उससे क्या होता है कि बॉडी में एक्स क्रोमोसोम का जो इफेक्ट है वो नॉर्मल रहता है या बैलेंस बना रहता है। बेसिकली इस एक्स क्रोमोसोम में 800 जीन होते हैं, कितने? 800 जीन होते हैं, और ये जीन जो है अपना काम करते हैं। अगर ये एक्स क्रोमोसोम अगर ये एक्टिव नहीं हो पाता, ये इनएक्टिव नहीं हो पाता, तो क्या होगा, एक्स्ट्रा जीन जो है इसमें आ जाएंगे और वो बॉडी में बहुत सारी बीमारियां पैदा करेंगे। तो ये article इस बारे में है कि कुछ महिलाओं जिनमें ये दूसरा वाला जो एक्स क्रोमोसोम है ये पूरी तरीके से इनएक्टिव नहीं हो पाता, या थोड़ा बहुत चालू रहता है, थोड़ा बहुत एक्टिव रहता है। इसके एक्टिव होने से कई सारी बॉडी में बीमारियां हो, हो जाती है, जैसे अल्जाइमर डिजीज। अल्जाइमर बीमारी कौन सी है? जब बहुत बूढ़े लोग हो जाते हैं ना, तो उनका जो न्यूरॉन का सिस्टम प्रॉपरली काम नहीं कर पाता, तो आप देखना वो ढंग से चल भी नहीं पाते, सुन नहीं पाते, समझ नहीं पाते। वो क्यों होता है? अल्जाइमर डिजीज से होता है। तो वो देखा गया है कि जिन महिलाओं में ये एक्स जो क्रोमोसोम है ये पूरी तरीके से इनएक्टिव नहीं हो पाता, यानी थोड़ा बहुत चालू रहता है ये, तब ये जो है अल्जाइमर डिजीज हो जाती है। तो इस तरीके से, तो यहाँ पर जो जिस्ट और सिक्स है वो नॉन कोडेड आरएनए है, ठीक है। तो उस सीरीज को भी आप फॉलो करना। I hope कि you are enjoying MCQs की सीरीज आपको समझ में आ रहा है। Please share it, आप इसको शेयर करेंगे तो हम और जो है ज़्यादा मेहनत करके वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। Thank you very much.